नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinu education point में। दोस्तों कल से एग्जाम है तो आपको एग्जाम का ढेर सारी बधाइयाँ। आप एग्जाम अच्छे से देख आए, उम्मीद है कि आप अच्छे से तैयारी करके जा रहे हैं। अगर थोड़ा बहुत भी रिवीजन बच गया है तो एक रात है, आप रिवीजन अच्छे से कर लीजिए। मुख्य मुख्य पॉइंट जो है उसको एक बार ज़रूर देख लीजिए। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे आखिरी रिवीजन का सेट नंबर थ्री देखेंगे। इसमें देखेंगे जीके, जीएस और हिंदी देखेंगे। जो दोस्तों सभी क्वेश्चन इसमें क्या है, स्पेशल चुना हुआ है और सभी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कर्नाट वंश का अंतिम शासक कौन था? ध्यान रखेंगे दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हरि सिंह देव। ध्यान रखना हरि सिंह देव। और दोस्तों यहाँ से पूछे कर्नाट वंश का संस्थापक कौन है, तो दोस्तों ध्यान रखना ज्ञानदेव। क्या रखना ध्यान, ज्ञानदेव। और दोस्तों ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसका जो मुख्यतः दोस्तों शासन था ये मिथिला मिथिला में था, यानी उत्तरी बिहार में था। आप इसको ध्यान रखेंगे। और इसका इसका जो शासन था दोस्तों कब था, दस सौ संतानवे ईस्वी से था, ध्यान रखेंगे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कर निम्नलिखित में से किस पाल शासक की राजधानी दोस्तों मुंगेर बिहार थी? मुंगेर बिहार थी दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, देवपाल। और दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, पाल वंश के संस्थापक कौन हो जाएगा, गोपाल। कौन हो जाएगा, गोपाल। और दोस्तों ये जो है पाल वंश का सबसे महान शासक पूछे तो कौन हो जाएगा, धर्मपाल। कौन हो जाएगा, धर्मपाल। और दोस्तों एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया, ये भी क्या हो जाएगा, धर्मपाल। और दोस्तों एक और क्वेश्चन है कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया, तो कुमारगुप्त। अब यहाँ से दोस्तों इतना क्वेश्चन को ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन एग्जाम में आने की ज़्यादा संभावना रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करें कि दरभंगा में एक दुर्ग और जामा मस्जिद का निर्माण दोस्तों किसने करवाया था, किस सुल्तान ने? ध्यान देंगे, इंपॉर्टेंट रहने वाला क्वेश्चन रहेगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों, मोहम्मद बिन तुगलक। और ध्यान रखना दोस्तों ये दरभंगा का जामा मस्जिद है, ये कौन हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक। और दोस्तों दिल्ली में जो जामा मस्जिद स्थित है उसका कौन किया निर्माण, शाहजहां किया था, आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करें कि शेरशाह ने मुगलों के विरुद्ध संघर्ष में किससे सहायता प्राप्त की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों, चेर शासक से। किससे किया था, चेर शासक से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि सिकंदर लोदी ने हुसैन शाह सरकी को पराजित कर बिहार की दोस्तों किसे प्रभारी नियुक्त किया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दरिया खान लोहानी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि माइकल जैक्सन का संबंध दोस्तों किससे, माइकल जैक्सन से दोस्तों क्या चीज से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों, पॉप संगीत से। दोस्तों इंपॉर्टेंट रहने वाला क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, पॉप संगीत। और दोस्तों यहाँ से पूछेगा कि माइकल जैक्सन दोस्तों किस देश का था, तो ध्यान रखना ये यूएसए का था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कर भारतीय इतिहास में बाजार मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत दोस्तों किसने किया था? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, याद कर लीजिए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी। और दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि अलाई दरवाजा का निर्माण किसने किया था? ये भी दोस्तों कौन हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी। दोस्तों अलाई दरवाजा है कहाँ? तो आपको याद रखना है कुतुब परिसर का गेट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कर निम्नलिखित में से किस खेल में दोस्तों, किस खेल में फ्री थ्रो शब्द का प्रयोग किया जाता है? ध्यान रखेंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, बास्केटबॉल। ठीक है, बास्केटबॉल आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करा किस भारतीय राज्य को पोलो खेल का उद्गम स्थल माना जाता है, यानी उद्गम माना जाता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? मणिपुर। दोस्तों कंफ्यूजन नहीं करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये मणिपुर से जो है पोलो खेल की शुरुआत हुआ था। दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि पोलो खेल की स्थापना किसने किया? दोस्तों ध्यान रखेंगे ब्रिटिश शासक ने किया था। और दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि पोलो खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो चार खिलाड़ी होते हैं, ध्यान रखना दोस्तों। यहाँ पे ट्रिक देख लीजिए, प एक शब्द हो गया, ओकर एक शब्द, ल एक शब्द और ओकर एक शब्द, या कितना शब्द टोटल हो गया? चार। इसलिए दोस्तों याद रखिए अच्छे से, चार हो जाएगा। दोस्तों वाटर पोलो बोल रहा है, वाटर पोलो में कितने शब्द हैं? एक, दो और तीन, तो यानी कि पोलो और वाटर पोलो को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों? वाटर में हो गया कितना? तीन पद, और दोस्तों यहाँ पे पोलो में चार, तो कितना हो जाएगा? वाटर पोलो में पूछे तो कितना हो जाएगा? सात। आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करके भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर दोस्तों कौन सा था? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अप्सरा। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा? बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करेंगे विश्व वन्यजीव कोष द्वारा किस पशु को दोस्तों प्रतीक के रूप में जो है चिन्हित किया गया है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों, पांडा को किया गया था विश्व वन्यजीव कोष के द्वारा प्रतीक चिन्ह के रूप में जो है पशु पांडा को घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, करें कि भारत में दक्षिणी पश्चिम मानसून दोस्तों सबसे ज़्यादा वर्षा जो होती है वह यह जो है सबसे पहले दोस्तों किस राज्य में प्रवेश करती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, मानसून से क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। ये दक्षिण पश्चिम मानसून की शुरुआत होता है कहाँ से? केरल से। और दोस्तों डेट भी पूछता है कभी कभी, तो ध्यान रखना एक जून से होता है। कब से होता है? एक जून से। आप ध्यान रखेंगे ये रहता है कब तक? पंद्रह सितंबर तक। एक जून से पंद्रह सितंबर तक दक्षिणी पश्चिम मानसून रहता है, आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करें कि 2011 की जनगणना के अनुसार दोस्तों भारत की नगरीय जनसंख्या जो है दोस्तों कुल कितना है, कुल जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? ध्यान रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इकतीस परसेंट। दोस्तों बार बार हम बोल रहे हैं 2011 का जनगणना से आपको क्वेश्चन रहेगा, एक या दो क्वेश्चन भी रह सकता है, इसलिए 2011 का जनगणना आप जरूर एक बार पढ़ के जाएंगे, यहाँ से क्वेश्चन आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस रोग की पहचान करने के लिए एलिसा टेस्ट, दोस्तों बहुत ही फेमस टेस्ट है, एलिसा टेस्ट परीक्षण किया जाता है। तो ध्यान रखेंगे ये जो किया जाता है दोस्तों एचआईवी के लिए किया जाता है, एचआईवी वायरस का पता लगाने के लिए, यानी कि दोस्तों एड्स, एड्स किससे होता है? एचआईवी वायरस से, एड्स हो जाएगा राइट आंसर। यहाँ पे देखेंगे एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों, एड्स का फुल फॉर्म यहाँ याद रखिए, ये जगह एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम, ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करें किस मुगल बादशाह के शासनकाल में चित्रकला अपनी चरम सीमा पर पहुंची थी? ध्यान रखेंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चरम सीमा पे पहुंची थी। दोस्तों कंफ्यूजन नहीं करना है, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, जहांगीर। और दोस्तों यहाँ से ये क्वेश्चन आता है कि चित्रकला की शुरुआत किस मुगल बादशाह ने किया था, तो आपको क्या हो जाएगा, इसका शुरुआत किया था हुमायूं ने। किसने किया था? हुमायूं। और दोस्तों अगर पूछे किस शासक के समय में ये चरम सीमा पे था, मतलब उच्च स्तर पे था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जहांगीर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह भारत में डाक सूचकांक प्रणाली में दोस्तों जो है ये को पिन कोड प्रणाली, इसकी शुरुआत कब हुआ? दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा दोस्तों, 1972 ईस्वी में। कब से हुआ दोस्तों? 1972 ईस्वी में। और दोस्तों ध्यान रखना ये हुआ था 15 अगस्त को, डेट भी पूछा जाता है, 15 अगस्त को, 15 अगस्त 1972 को हुआ था। और दोस्तों पूछेगा कि पिन कोड में कितने अंक होता है, तो 6 अंक होता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी में दोस्तों किस गैस का रिसाव हुआ था? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बार बार एग्जाम में दोस्तों ये पूछा जाता है, बहुत बार एग्जाम में ये रिपीटेड होता है क्वेश्चन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Methyl isocyanate. आप दोस्तों पूछेगा कि भोपाल गैस त्रासदी कब हुआ था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना, उन्नीस सौ चौरासी में याद रखना है, दिसंबर में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष किया गया था? दोस्तों मैंने ये क्वेश्चन इसलिए लिया है कि ये क्वेश्चन बार बार आता है और रिपीटेड रहता है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हो जाता है, मुस्लिम लीग से है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा दोस्तों, 1906 ईस्वी में। ध्यान रखेंगे दोस्तों, मुस्लिम लीग का संस्थापक पूछे तो कौन हो जाएगा? सलीमुल्लाह खां और आगा खां। सलीमुल्लाह खां और दोस्तों कौन हो जाएगा? आगा खां। अब ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन। चल नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, मुगल सम्राट अकबर के नौ रत्न में से दोस्तों एक टोडरमल जो था वह किस क्षेत्र से संबंधित था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, टोडरमल से बार बार क्वेश्चन आता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा दोस्तों, भू राजस्व व्यवस्था से था। किससे था? भू राजस्व व्यवस्था से, ध्यान रखना है। और दोस्तों पूछेगा एग्जाम में कि अकबर जो है कितने वर्ष के जो आयु में सम्राट बन गया था, ध्यान रखेंगे ये दोस्तों हो जाएगा तेरह वर्ष की आयु में। और दोस्तों यहाँ से एक और क्वेश्चन देखें, पूछा जाता है कि यह अकबर ने कितने वर्ष तक शासन किया, तो दोस्तों आपको ध्यान रखना राउंड फिगर में अगर पूछे तो उनचास वर्ष मारना है, अगर महीना सहित रहे तो उनचास महीना नौ माह हो जाएगा, नौ माह, ठीक है, ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नीरज चोपड़ा का संबंध किससे है? दोस्तों ध्यान रखना ये बहुत ही चर्चित व्यक्ति है, 2018 से ही, जब से ये ओलंपिक में जो है गोल्ड मेडल जीता था उस दिन से ये बहुत चर्चित है, इसलिए यहाँ से क्वेश्चन एक बनता है, इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से। नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा? जेवलिन थ्रो, इसी को क्या बोलते हैं तो भाला फेंक। और दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखना अभी जो है ये डायमंड लीग का चैंपियनशिप भी ये जीता था, जीता है, ध्यान रखना। और दोस्तों अभी जो एशिया खेल हुआ है उसमें भी ये गोल्ड मेडल जीता। और दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखना ओलंपिक में भी ये गोल्ड मेडल जीता था, ये भी आप ध्यान रखेंगे। चले नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करें किस मुगल शासक ने सिख गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी थी? इंपॉर्टेंट रहने वाला क्वेश्चन, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, औरंगजेब ने करवाया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत दोस्तों किस वर्ष हुआ? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, 1973 में। दोस्तों ध्यान रखना, इसकी शुरुआत जो हुआ था दोस्तों उसमें भारत का प्रधानमंत्री कौन था? इंदिरा गांधी, और इसी ने शुरुआत किया था, यानी कि शुरुआत किसने किया? इंदिरा गांधी। और दोस्तों पूछे कहाँ से हुआ तो ध्यान रखना उत्तराखंड से हुआ था, और किस उद्यान से हुआ था तो आपको ध्यान रखना जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व से हुआ था। आप इतना यहाँ से क्वेश्चन ध्यान में रखेंगे, यह क्वेश्चन टाइगर से पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें करके प्याज और लहसुन में दोस्तों किस तत्व की उपस्थिति के कारण उसमें तेज गंध आती है? ठीक है, देखे होंगे प्याज और लहसुन जो है कोई भी तत्व जो तत्व उसमें रहता है दोस्तों, काटते समय क्या होता है, बहुत तेज गंध आता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सल्फर के कारण होता है, सल्फर रहता है उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें करके तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तट को क्या कहते हैं? तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, दोस्तों ध्यान से एक बार तट को भी ध्यान में रखना, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तट को क्या कहते हैं? ये हो जाएगा दोस्तों कोरोमंडल तट, ध्यान रखना कोरोमंडल। अब दोस्तों मालाबार तट है, मालाबार तट जो है दोस्तों केरल के केरल के तट को कहा जाता है, केरल के तट को दोस्तों कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। और दोस्तों कोकण तट पूछे तो क्या हो जाएगा? गुजरात से गोवा तक, गुजरात से गोवा तक, गुजरात से गोवा तक आप ध्यान रखेंगे, गुजरात से गोवा। और दोस्तों काठियावाड़ पूछे तो क्या हो जाएगा? गुजरात में ही ये भी है, तो ये हो जाएगा गुजरात में पश्चिमी तट को बोला जाता है। ठीक है दोस्तों, इतना यहाँ से ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, करेंगे विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? ध्यान रखेंगे दोस्तों, यहाँ से जरूर एक क्वेश्चन रहेगा कि रासायनिक नाम कौन सा विटामिन का है, आपको ध्यान में रखना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा टोकोफेरॉल। देखते हैं दोस्तों इसका एक ट्रिक आता है जो आपको अच्छे से याद रहेगा, आप एक बार जरूर इसको देखिए। देख रहे हैं, रथ एक टॉफी, रथ एक टॉफी। ठीक है दोस्तों, आपको अच्छे से रिविजन हो जाएगा, एक बार जरूर देख लीजिए। र से क्या हो जाएगा दोस्तों? ए मान लेते हैं, र को ए, थ को बी, ए को सी और क को दोस्तों क्या मानेंगे? डी, और ट को ई, और दोस्तों लास्ट में क्या हो जाएगा? के। ठीक है, अब देखिए र से क्या हो गया? रेटिनॉल। रेटिनॉल किसका हो जाएगा? विटामिन ए का। थ से क्या हो गया? थायमीन, याद रखना दोस्तों थायमीन विटामिन बी का। ए से क्या होगा? एस्कॉर्बिक एसिड, और किसका हो जाएगा? विटामिन सी का। इसी प्रकार क से क्या हो गया? कैल्सीफेरॉल, विटामिन डी का। इसी प्रकार ट से क्या हो गया? टोकोफेरॉल, विटामिन ई का। और इसी प्रकार दोस्तों फ से हो गया के, तो ये क्या हो जाएगा? फिलोक्विनोन, विटामिन के का। तो आपको यहाँ से दोस्तों ये हंड्रेड परसेंट आपको याद रहेगा एग्जाम में, किसी भी विटामिन का पूछेगा रासायनिक नाम आपको याद रह जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि शक संवत को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में कब अपनाया गया? दोस्तों इंपॉर्टेंट रहने वाला क्वेश्चन है ये सब। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों, 22 मार्च उन्नीस सौ सतासी को। दोस्तों एक रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे दोस्तों नए हैं या दोस्तों अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।
और दोस्तों वीडियो को दो, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कर 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? ध्यान देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास, ये दोनों व्यक्ति जो है मिलकर दोस्तों स्वराज पार्टी का स्थापना किया था। कहाँ किया था? ध्यान रखना, इलाहाबाद में किया था। कहाँ किया था? इलाहाबाद में। दोस्तों पूछा जाता है, इसलिए मैं बता रहा हूँ, ये पूछा जाता है कि स्वराज पार्टी का स्थापना इन्होंने कहाँ किया था, तो इलाहाबाद में, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, संयुक्त राज्य अमेरिका के पहले राष्ट्रपति कौन थे? दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जॉर्ज वाशिंगटन। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा? ए राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कंपनी का पहला कारखाना लगाने की इजाजत दोस्तों किस मुगल बादशाह ने दिया था? दोस्तों पूछा हुआ क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट रहेगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जहांगीर। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? डी राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि हर्षचरित और कादम्बरी किसकी रचना है? बताना है दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका बी हो जाएगा, बाणभट्ट। कौन है हर्षचरित और कादम्बरी का? बाणभट्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करेक्ट संसद के दोनों सत्र के बीच का दोस्तों अवधि अधिकतम कितनी हो सकती है? ध्यान देना दोस्तों, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, छह माह से अधिक नहीं हो सकती है। और दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन एक बार बार रिपीट करा रहे हैं, बार बार पूछा भी जाता है, इसलिए रिवील करा रहे हैं कि संसद के संयुक्त अधिवेशन को बुलाता कौन है? अगर बुलाएगा तो राष्ट्रपति बुलाएगा, ध्यान रखना है। अगर दोस्तों पूछे कि संसद के दोनों सत्र के अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है, तो ध्यान रखना ये करता है लोकसभा का अध्यक्ष। आपको इतना चीज यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा। और दोस्तों यहाँ से और क्वेश्चन बन के आता है कि संसद जो है दोस्तों कितने अनुच्छेद में है? संसद दोस्तों कितने में? उनासी अनुच्छेद में। दोस्तों एक ट्रिक आता है सरला, क्या आता है? सरला। सरला जो दोस्तों सौ से क्या हो गया? संसद। संसद हो गया दोस्तों उनासी। इसी प्रकार र से हो गया राज्यसभा, राज्यसभा कितना हो गया? अस्सी। इसी प्रकार ल से हो गया लोकसभा, लोकसभा दोस्तों इक्यासी। ये चीज दोस्तों यहाँ से ध्यान रखना, आपका कंफ्यूजन नहीं होगा, यहाँ से क्वेश्चन भी आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, कह रहा है कि ओलंपिक खेलों में हॉकी को दोस्तों किस वर्ष शामिल किया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ अट्ठाईस। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करेक्ट वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की दोस्तों मात्रा क्या होता है? दोस्तों CO2 की बार बार दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए मैंने उठाया है, आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? डी हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो थ्री। दोस्तों कंफ्यूजन नहीं करना, जीरो पॉइंट जीरो थ्री यानी बहुत ही कम है। आपको बताया बताना है दोस्तों कि एन टू यानी नाइट्रोजन की दोस्तों कितना है प्रतिशत। अगर नाइट्रोजन का पूछे तो दोस्तों ध्यान रखना लगभग अठहत्तर प्रतिशत है, ध्यान रखना। दोस्तों ऑक्सीजन का पूछे तो ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा? ऑक्सीजन का दोस्तों बीस परसेंट हो जाएगा। आपको यहाँ से ये ध्यान में रखना ये तीनों चीज, यानी कि नाइट्रोजन का, ऑक्सीजन का और दोस्तों यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड का, ये तीनों क्वेश्चन बार बार कोई ना कोई पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अड़तीसवीं पैरेलल रेखा जो है दोस्तों किन दो देशों को जोड़ती है? ध्यान रखेंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को जोड़ती है, ध्यान रखेंगे।
और रेड क्लिफ दोस्तों पूछे तो भारत पाकिस्तान, मैकमोहन पूछे तो भारत चीन, और दोस्तों मन्नार की खाड़ी किसके किसके बीच है, ध्यान रखना ये जो है भारत श्रीलंका के बीच है। यहाँ से दोस्तों इस सब चीज़ को ध्यान रखना, यहाँ से क्वेश्चन आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। त्रिपिटक जो बौद्ध धर्म का एक प्रसिद्ध ग्रंथ है, यह दोस्तों किस भाषा में लिखा गया था? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा कि त्रिपिटक भी डायरेक्ट आपसे पूछे तो क्या हो जाएगा, बौद्ध ग्रंथ से संबंधित है। और दोस्तों यहाँ से पूछे कि इस इस ग्रंथ को दोस्तों किस भाषा में लिखा गया, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, पाली भाषा में लिखा गया था। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में दोस्तों कितने द्वीप मौजूद हैं? ध्यान रखना दोस्तों अंडमान और निकोबार दोनों मिला के बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों हो जाएगा पाँच सौ बहत्तर। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कर के विश्व विकलांग दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन को मनाया जाता है? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विकलांग के जगह पर अभी क्या किया, दिव्यांग कर दिया है, तो आप ध्यान रखेंगे विश्व दिव्यांग दिवस भी पूछ सकता है, तो आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तीन दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कर निम्नलिखित में से कौन अरावली पर्वत की दोस्तों सबसे ऊंची चोटी है? ध्यान देना दोस्तों, यहाँ से एक क्वेश्चन और आता है कि अरावली के बारे में कि भारत की सबसे प्राचीन पर्वतमाला कौन सा है, तो ध्यान रखना ये अरावली पर्वत ही है, ध्यान रखना। और अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन हो जाएगा, ये गुरु शिखर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कर सूर्य की सतह का लगभग तापमान दोस्तों कितना होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 6000 डिग्री सी। ध्यान रखना ये क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कर किस मुगल शासक ने दीन इलाही नामक एक धर्म की दोस्तों स्थापना किया था? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अकबर। ध्यान देना दोस्तों कि दीन इलाही का स्थापना कब किया, तो ध्यान रखना पंद्रह में किया। और दोस्तों यहाँ से एक क्वेश्चन आता है कि दीन इलाही संवत संवत कब चलाया गया था? संवत पूछे दोस्तों तो एक जोड़ना है पंद्रह सौ तिरासी। ध्यान रखेंगे दोस्तों दीन इलाही की स्थापना पंद्रह सौ बेरासी और संवत पूछे तो पंद्रह सौ तिरासी। यहाँ से क्वेश्चन आता है, अकबर से तो क्वेश्चन आना ही है, इसलिए ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। राज तरंगिणी द्वारा किन राज्यों का दोस्तों राजाओं का वर्णन किया गया, किन राज्य के राजाओं का दोस्तों वर्णन किया गया है राज तरंगिणी पुस्तक में? सबसे पहले दोस्तों राज तरंगिणी का दोस्तों लेखक कौन है? कौन है? कल्हण है। कौन है दोस्तों? कल्हण है, ध्यान रखेंगे कल्हण है। और दोस्तों ये किस राज्य से है? ये हो जाएगा कश्मीर से। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। कर अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत दोस्तों कब हुआ? ध्यान रखेंगे दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेगा। इसकी शुरुआत हुआ ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। पूछे कि दोस्तों क्रिकेट के क्षेत्र में अर्जुन पुरस्कार सर्वप्रथम किसे मिला था? किसे मिला था दोस्तों? सलीम दुर्रानी को। किसे मिला था दोस्तों? सलीम दुर्रानी, आप याद रखेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है। दोस्तों ये क्वेश्चन उठाने का रीजन है क्योंकि अभी इलेक्शन आने वाला है, इसलिए मतदाता चुनाव आयोग से क्वेश्चन रहेगा, एक बार इसको जरूर पढ़ लीजिएगा। तो इसका राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। 25 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस, राष्ट्रीय मतदान दिवस, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहे कि अंग्रेजों के नमक कानून के विरुद्ध दोस्तों महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन को शुरू किया था। तो ध्यान रखेंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहे कि बौद्ध तीर्थ स्थल दोस्तों जो है दांत मंदिर, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, दांत मंदिर कहाँ स्थित है। दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, श्रीलंका में। कहाँ है, श्रीलंका में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहे कि भारत का सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा मठ, भारत का भी सबसे बड़ा और दुनिया का भी सबसे बड़ा मठ पूछ रहा है, तवांग मठ। दोस्तों तवांग मठ के बारे में बोल रहा है कि तवांग मठ कहाँ है। ये दोस्तों ध्यान रखना कि सबसे बड़ा मठ कौन सा है, तवांग मठ, और दुनिया का भी सबसे बड़ा मठ कौन है, तवांग मठ। अब पूछ रहा है कि तवांग मठ है कहाँ, दोस्तों बताना, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है बाबर, बाबर जो है दोस्तों मूल रूप से कहाँ का शासक था, जो दोस्तों बाद में भारत पे शासन किया, लेकिन ये कहाँ का मूल रूप से शासक था, ध्यान रखेंगे ये कहाँ का था, फरगाना का था। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें करके भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव दोस्तों किसने किससे पड़ी थी, ध्यान रखेंगे ये भी दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, 1835 के मैकाले मिंट के नियम से। ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, शिवाजी मुगलों की कैद से दोस्तों भागने के समय कहाँ पे नगर जो है, कहाँ के नगर में दोस्तों वो कैद थे, ध्यान रखेंगे दोस्तों आगरा में। कहाँ पे दोस्तों ये कैद हो गए थे, आगरा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करा किस प्रतिहार शासक ने आदि वराह, दोस्तों ध्यान देना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा, आदि वराह की उपाधि धारण किया था। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपको बताना, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों, मिहिर भोज। किससे दोस्तों आदि वराह का उपाधि मिला था, मिहिर भोज को। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट सेट में। जय हिंद।